रेडियो चनार 90.4 FM से मैं हूँ आज जे साहिल मुजफर और शो चल रहा दिल की बात साहिल के साथ दोस्तो एक जमाना ऐसा था कि लोग कहते थे पढ़ोगे, लिखोगे, बनोगे नवाब, खेलोगे, कुदोगे, हो जाओगे खराब लेकिन आज सिनेरियो है, वो टोटली चेंज हो गया है और पेरेंट्स खासकर अपने बच्चों को बहुत एंकरेज कर रहे हैं और साथ में जो स्कूल एड्मिनिस्ट्रेशन है टीचर से वो भी अपनी बच्चों को एंकरेज कर रहे हैं जैन के प्राइवेट स्कूल एसोसियेशन जी हाँ दोस्तों ये डिस्ट्रिक बारा मुला में होगा और आज हमारे साथ अभी बरायरास्त जुड़े हैं शाकिर अश्रप जो की चीफ और्गनाइजर है इस टोर्नमेंट के उन से जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर उनको ऐसा क्यों लगा कि हमें अंडर 16 इंटर स्कूल फुट्बाल टोर्नमेंट और्गनाइज करना पड़ेगा शाकिर वेलकम है आपका रेडियो चिनार में जी थैंक्यू साहिल साथ बहुत बहुत शुक्री है आपका तो आप से यह जानना चाहेंगे कि अंडर 16 इंटर स्कूल फुट्बाल टोर्नमेंट अभी श्रू होने वाला है तो इसके बारे में हम जानना चाहेंगे कि आपके माइंड में या प्राइट स्कूल अस्टेशन ने कैसे डिसाइड किया कि आपके यह जानना चाहरे कि रहानाज है कि यह जानना है हूँ आपके बहुत ग में अन्यों ही आपके घैंट आपके यह जाना जहां तक इंट स्कूल इबेट सोटें इंट स्कूल पेंटिंग इंट स्कूल इंट इंट सीज़ थे इंट इंट स्थेटिएु अइज रहा हैं। वो प्यार्ण वेलकिन और संक्तोरम ने इनिएटु लिया था और उसके बाद वे बाद भी अच्छोर्ण के सब्चाई थेड़ा को इस अफिक बाद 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 वेख विए पारिशाया था और अभी अगर बात करेंगे हम तालेंट के अगर फुट्बाल के परस्पेक्टिव में बात करेंगे हम तालेंट के अगर फुट्बाल के परस्पेक्टिव में बात करेंगे हम तालेंट के अगर फुट्बाल के परस्पेक्टिव में बात करेंगे हम तालेंट के फुट्बा प्रॉपर स्काउटिंग एंपूचर देंग फिचर देंग फूचर देंग देंग तर्फर्ट वाट्फोर्म्स जैसे अभी हाली में हमारे सोपोर से ही एक लड़का असलेक्ट गवा ताजमुल इसलाम जीज बिलिपल विए उड़ 17 इंडियन टीम के लिए गया अरुन्ड न विए बिल्फर्ट बिल्क वल्फर्ट आप सहां चाहोंगा यू आरे इंटो फिल्फर्ट उडियन चाहोंगा यू इंडियन टीम्स टूड़ की इंडियन टीम्स यू पैरेंट्शिंट नहीं दिया जा रहा था और आजकल आपको ड़ग रहा है कि जो ऐसे प्रेंट दीज 15-20 साल पहले कि स्पोर्ट्स की तरफ उतनों तवज्व नहीं दिया जा रहा था और आज कल स्कूल्स भी पेरेंट्स भी टीचर्स भी अडिमिनिस्टेशन भी ऐसे इवेंट्स को प्रमोट कर रही है और और अर्गनाईज करने में हल्प कर रही है जी जी बहुत बिल्कुल आपने सही का जी पेरेंट्स भी एड़ान करना चाहता हूं कि जो तीन साल का गाप रहा बिकास प्रमोट के साथ जो गाप रहा मुझे लगता है वो कहीं न कहीं वी ऑव ट इनिशेट सम्थिं कि वह उस चीज को हम खतम करेंग अट्ष एक एक ऐसा चीज है जो अगर अंगर हम बात करेंग पिष्ट तीन साल से स्टूडन्स गर पर रहें पास्ट एग्जानेशनाशन उनों ने अपना क्रॉस किया दें इनेक्स स्टॉस्त लास लेकिन स् drug addiction has become a nuisance for our society whether it is our government or civil society all the rest is trying to get rid of this nuisance and sports can play an important role and because of that, as I am talking about the exhibition match that day, the students are motivated they are very much enthusiastic whether they are not just football or cricket now students are coming, we will talk about our school I am talking about sports captain two-three days ago that we have to organize this so this is a positive message so I think that today the parents and the government also support and the administration also support Absolutely Shagir and these kind of steps which you take a step will come up with stepping stones and your children will come up with different schools and that will come to the national and international level and they will come up with their name and I want you to know this that across the Kashmir radio people are listening to we being the official radio partners for this under-16 inter-school football tournament we will also try to disseminate the information as much as we can so you are the parents you are the parents you being the organizer what will be your message for them so that their morale will boost them and they will go up with all the power of their work and they will go up with their work yes, my message is for all the participating teams for all the participants for all the participants take it as a platform you are coming up with and we are trying our level best that you provide that atmosphere that you boost up that you motivate because as I said this is the right time that everyone needs to know what the caliber of potential is if in this tournament like 11 schools are participating if in these participants we have 3 girls who can go to the next level then finally we will have success and this is our achievement this is our achievement and please tell us our listeners when is the inaugural match and as you have told DPS 12th venue when is the inaugural match when is the inaugural match when is the inaugural match Tuesday coming Tuesday 20th September will start the inaugural match and and as for the fixtures because this is a big fixture as per rule as per rule as per rule as per rule will be a match with Sopor Public School and the first match will be at 2 o'clock and simultaneously the next match will be at the final we have not decided whether this will be a night match or a day match accordingly will be decided as our onboard team so we will decide that later definitely it is a great initiative and trust me I am really super excited and in this tournament you will get the updates to Radio Chanaar 90.4 FM and the rest of the updates will be you and we wish you best of luck Shaqir for organizing this event and as many participants too I thank you to Chanaar FM because they are our radio partner and the updates will be available to our audience that will come to school or our parents or staff members will come to school so thank you so much for that this is our role it is our role being in this society we are contributing from our side and you are contributing from your end Inshallah we will get the change that we will see that we will see Thank you so much Shaqir and you are listening 90.4 FM Radio Chanaar at Haradil Ki.com